प्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आपको यह वाला तोरण डिजाइन बना के दिखाने वाले हुए मैं किस तरह से बना के तियार किया है इसके लिए मैंने लटकन लगाई यहां पर पॉम पॉम बोल लगाई है और यह फूल ओप्शनल है आप लगाना चाहें तो तो चलिए इसकी स्टार्टिंग करेंगे तो तोरण पट्टी पादम यह वाला डिजाइन बना के दिखाएंगे तो चलिए तो स्टार्टिंग हम तोरण पट्टी से करेंगे तोरण पट्टी के लिए 10 चेन लेनी दस चेन पर आठ डबल क्रूज यह बनाने इस पर हम आठ डबल क्रूज यह बना लेंगे दो चेन सोड़ के तो यह दिखें इस तरह से आठ डबल क्रूज यह बना के तीन चेन ले लेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए और एक तो यह डबल क्रूज यह में आएगा एक डबल क्रूज यह बना लेंगे तो यह दो डबल क्रूज यह बना लेने उसके बाद एक चेन लेनी दो लास्ट के लिए छोड़ेंगे और बीच में चार बचे हैं 1, 2, 3, 4 तो 1, 2, 3 यहां पर डालेंगे 2 के बाद 1, 2, यहां पर दो इधर रहेंगे, दो इधर बीच में डालेंगे यहां पर चार डबल क्रोशी बना लेंगे बीच में 2 चेन लेके 2 दो चेन ले लेंगे दो और बना लेंगे एक चेन लेके वापिस से लास्ट के दो डबल क्रोशी बनाने बीच में दो छूट जाएंगे हमारे दुन्नों साइड में दो तो जाइन बनेगा अब तीन चेन लेने नेक्स राउंड के लिए और फिर स्टार्टिंग के दो बनाने है और लास्ट के दो सेम बनेंगे बीच का भी सेम बनेगा हमारा एक चेन लेके बीच में इस तरह से हमें तोन पटी तियार कर लेंगे उसके बाद हम फिनीसिंग करेंगे हाप डबल क्रोशे में एक चेन और लास्ट के दोनों डबल क्रोशे बना लेंगे कर लेंगे तो यह देखी फ्रेंट से इस तरह से हमें डिजाइन बनाना है और लब बाद में फिर हम इसकी फिनीसिंग कर लेंगे हाप डबल क्रोशे हमें तो यह देखी फ्रेंट से इस तरह से हमने बना के तोन पर्टी तियार की है और अब हम इसकी फिनीसिंग कर लेंगे यह किस तरह से कर रहें हो दिखाने यह बीच में हमें एक रवड्र चूड़ रहें तो पर ठीक हो उसके बाद हम यह हाप डबल गरूशे दो बार बना रहें एक यह जगह पर फिर दो जेरे रहें दो चैन और यह वाला बुक्स छोड़ देंगे यह वाला ने यह वाला इस तरह से हमने ये फिनीशिंग कर लेनी दो चेन बीच में दो चेन रखने और एक बोक्स होड़ना है फिर डाल लेना है फिर दो डबल क्रोश भी बनाने still above चेन लेनी और अब इसे हम यहाँ पर बनाड देंगे तो इस तरह से हमें यह तोन पत्टी बनाके दियार कर लेनी है अनर्व हम डिजाइन बना के दिखाएंगे तोरन के लिए तो यह देखें यह तोरन पटी हमारी तियार अब इस तरह से बनाके डिजाइन की स्टार्टिंग हम यही से करेंगे इस वाले में जाएंगे चेन लेंगे थ्री और तीन डेबल क्रोश यह और बनाएंगे यहां पर तीन फिर दो चेन लेंगे और इस वाले में बना लेंगे चार डबल क्रोश ही दो चेन लेंगे तो इस तरह से हमें यह टोटल आठ बनाने हैं काउंट करके अगर आपको पेटल बड़ी रखने हैं तो आप दस बना सकते हैं इस तरह के इतने गैप पे हम उपर दो चेन का गैप रखेंगे निच्चे हरे कि इसमें डालेंगे दो चेन जो हमने ली हैं प्रीजिंग की तो यह देखें यह मैंने आठ बना लिए हैं चार चार डबल क्रोश यह वाले अभी मैं यहां पर चार चेन लूँगे वान टू त्री पूर और इसके लिए मैं यह वाला बोक्स छोड़ दूँगे एक फिनीशिंग वाला और नेक्स्ट में डाल लूँगे यहां पर चार डबल क्रोश यह बनाऊंगे इस तरह से आ जाएगा उसके बाद वापी से मैं चार चेन लूँगे टू थ्री पूर और यह वाला बोक्स छोड़ दूँगे जैसा कि इधर मैंने एक बोक्स छोड़ा है इधर भी एक छोड़ दूँगे फिर एक छोड़के नेक्स्ट में डालके चार डबल क्रोश यह बना लेंगे अब हम कंटेनिव आठ वापीस से बना लेंगे इस तरह से यह वाला राउंड हम त्यार करेंगे अब हम वापीस ये वाले बना लेगे उसके बाद फिर हमें एक ये वाला बनाएंगे फिर ये बनाएंगे इस तरह से ये राउन हम तो यह देखें ये वाला राउन मैंने complete कर लिया है अब हम नेक्स राउन बनाएंगे हम यहीं से start करेंगे क्योंकि हमारे सेवन बने हैं यहां तक तो हमें एक राउंड इसी के उपर ले लेंगे तो यह हमारा एड़्जेस हो जाएगा फिर नेक्स राउंड से हमें इस साइड से कम करने शुरू करेंगे यहां पर एक छे लिएयं हम इसमें एक एक लिए तो एक एक भी ले सकते इस वालेमें इतने लिएया उतने भी ले सकते हैं यहां पर हमने एक एक छेन लिएयें अब हम नेक्स इसमें डाल रहे है कि टेन लेंगे फिर नेक्स में डाल लेंगे तो इस तरह से यह हमारे इस ताउन में छेह हो जाएंगे टोटल जो हमने आठ लिये हैं यह हमें कम करते जाना है और जहाँ पर हमने एक लिया है उसे हमें बढ़ाते जाना है यह देखे यह इस तरह से आएगा तो यह देखे इस तरह से यह हमने काउंट करके देखेंगे तो यह सेवन हमारे रह जाएंगे इस राउन में हमने आठ बनाए थे टोटल आठ के इस राउन में साथ रह गए फिर छे रह जाएंगे फिर पांच चार तीन दो एक इस तरह से यह कम होते जाएंगे और हमें यह वाले बढ़ाते जाना है, यह हमने 2, 1 से 2 कर लिया है, next में यह 1, 2, 3 बन जाएंगे, चेन हम यह बराबर लेते जाएंगे, चार यह हमने चार चेन ली हैं, तो चार ले लेंगे, अगर आपको और ज्यादा लिज रखनी हैं, तो पांच या चे भी ले सकते हैं, तो चार चेन लेंगे, वन, टू, त्री, फोर, इस तरह ऐसे फोर चेन लेके, और इसका जो यह चार चेन ली हैं, यहाँ पर डालेंगे, यहाँ पर चार डबल क्रोशी बना लेंगे, बीच में एक चेन ही लेंगे, जो आमने यहाँ पर ली हैं, एक एक चेन, उतने ही ले लेंगे, एक चेन, और यहाँ पर वापीश से चार डबल क्रोशी, दूसरी साइड में, इस तरह से ही हमें बना के त्यार करना है, अब जो चेन लेंगे, यह वाला छोड़ देना रहते हैं, और इसमें डालना है, तो इस तरह से यह हर बार गड़ते जाएंगे, और यह हम बढ़ते जाएंगे, यह वाला डिजाइन, इस तरह से यह डिजाइन हमारा बनके त्यार होगा, तो यह हम बढ़ा लेंगे, continue तो यह देखे प्रेंट्स यह इस तरह से यह एक बचा इस डिजाइन में लास्ट में तब तक मैंने बना लिया और इसके यहां पर हमने आठ लिये थे इसके भी आठ हो गए लास्ट में अब हमें इसके इस वाले कम करना है यह डिजाइन यूं ले जाना है त की यह पूरी से पाधर इसकी इस तरह से दिजाइन हमारा होघे गए तो यह हम ब्लू कलर में बनाएं ऑपर का अदि प्रतील क champions ॏ сами कलर में बըा सकते मैं ब्लू कलर में बनाऊंगी इसे वो स्टार्टिंग होगी हमारी यहां से क्योंकि हमें कम करते जाना है तो हमें यहां से स्टार्टिंग करने है तो अभी हमारे बनेंगे वन टू त्री फॉर फाइफ सिख सेवन बन जाएंगे इसी तरह से कम करते करते हमें पूरा कम कर लेने हैं एक बचेगा तब तक हमें बनाते जाना है इसमें हमें स्टार्ट कर लेंगे यहां से यह एक छोड़ के तीन चेन लेके वन टू तू तरी स्टार्टिंग करेंगे कि सेम ऐसे बनाना है चार चार डबल क्रोश यह लेकिन बस यह अलग-अलग बनाएंगे बीच के दोनों ही यह मैंने आप तोरण बना के दिखाये डिजाइन के लिए अगर आपको पूरा तोरण बनाना है तो आप डबल लें इससे पट्टी तोरण पट्टी और इसमें जितनी पेटल बनें उससे डबल पेटल्स बनानी इससे तरह इसे सेम बना लेंगे साथ बनेंगे तो यह देखिए साथ बन गए है अब हमें नेक्स राउंड में इससे भी कम करने तो उसके लिए हमें स्लिप स्टीच से इदर आना है और इस वाले में इस वाले में बनाना स्टार्ट करना है इस तरह से कम होते जाएंगे और जब तक एक बनेगा हम ऐसे ही बनाते जाएंगे कम करते जाएंगे स्लिप स्टीच ले लेके अब कि बार इस राउंड में हमारे 1234566 बनेंगे फिर फाइब बनेंगे फिर फॉर फिर थी टू और वन तो इस तरह से हम यह बना लेंगे उसके बाद हमें इसमें लटकन पॉम पॉम जो चाहे लगा सकते हैं इसमें तो पहले हम यह वाला डिजाइन कम्प्लेट करेंगे इस पर बना लेंगे इसके बाद में तो यह देखें इस तरह से यह मैंने बना लिए कम करती गए मैं यह एक बचा लास्ट में यहां पर मैंने लटकन लगाई है पूरियां के लिए मैंने पॉम-पॉम बॉल बनाई है इस कलर की तो यह लगाऊंगी अब चाहें तो से मैंसे लटकन भी लगा सकते हैं कि अब दो नो पे इस तरह से मैंने पॉम-पॉम बॉल लगाने हैं और यहां के लिए यह मैंने फूल बनाए हैं तो यह देखें डिजाइन बनके तियार है हमारे बिलकुल एग दम बहुत सुन्दर डिजाइन है तो अगर आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए थैंक यू